हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक मैं चैनल सेल्फिश्टडी आपने मेरी पिछली वीडियो देखी लियोगी उसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में देद हूँ और उसी की तरह कुछ कोशन हम दुबारा करने वाले हैं सो गाइस करते हैं सीधे स्टार्ट सबसे पहला जो हमारा कोश्चन है वो है सबसे पहला जो हमारा कोश्चन है वो कुछ इस तरह है मल्टी उजर ओपरेटिंग सिस्टम है यानि कि मल्टी उजर ओपरेटिंग सिस्टम क्या है एक यूनिक्स है दूसरा कुछन है OCR का फुल फॉर्म क्या है यानि कि OCR का पॉन रूप क्या है Optical Character Recognition P1, P2, P3, P4, P5 क्या है प्रोसेसर के प्रकार PC पर टाइपिंग करते समय दो शब्दों के बीच जगे छोड़ने के लिए नामक की दमानी पड़ती है स्पेस PDA का ताथ पर रहे है PDA की फॉल फॉर्म है Personal Digital Assistant Post का पूरा नाम क्या है यानि कि Post की फॉल फॉर्म क्या है तो Power on Self Test Q80 क्या है Q80 की फॉल फॉर्म ही पूछी है Q80 की फॉल फॉर्म है Quick Access Toolbar RAM को नाम से जाना जाता है RAM को डैस नाम से यानि कि RAM को और किस नाम से जाना जाता है तो Secondary Storage Remotely किसी डिवाइस से जुड़ने मैं कौन सी प्रोटोकॉल प्रियोग होती है तो Telnet Revoque Command Database के अंदर आता है DCL SMPS का पूरा नाम क्या है Switched Motor Mode Power Supply SQL का पॉर्ण रूप क्या है Structured Query Language Twitter के सबसे अधिक उजर किस देश में है Turkey यानि कि तुर्की तुर्क देश में URL stdp www.doniv.ac यानि कि ek.in मैं stdp वाला हिस्सा होता है प्रोटोकॉल यूनी वो सारी UV यूवी प्रोफॉर्म ROM और EEPROM दोनों मेमोरी के प्रकार EEPROM है www के अविशकार Team Burners Lee है www प्रोटोकॉल का उप्योग करता HTTP है www के अविशकार तथा संस्तापक है Team Burners Lee ये कोशन मैंने बता दिया आपको तो ये कोशन उसके लिए सोरी दूबारा आ गया है WAV यानि कि WMA and AIFF उधारन है Audio File Format Windows 7 इन में से किस फाइल फॉर्मेट को सपोर्ट करता है NTFS ओके फ्रेंट्स ये थे कुछ 20 कोशन जो मैंने बताये थे अब अगली वीडियो में फिर मिलेंगे अगर आपको इमेडियो जो है मेरी पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें